हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विद्युत से संबंधित प्रश्न हल करना सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, आपके सामने सवाल है कि 200 वोल्ट अपान 100 वाट बल्ब को यदि 100 वोल्ट पर प्रयोग किया जाए तो बल्ब की शक्ति कितनी होगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे प्रश्न पूछा है कि बल्ब की शक्ति। तो फ्रेंड्स, यहाँ शक्ति का आपको फार्मूला याद होना चाहिए कि शक्ति का फार्मूला क्या होता है। देखिए, शक्ति का फार्मूला होता है पी इक्वल टू होता है we square upon are होता है। ये शक्ति का मेन फार्मूला होता है। अब फ्रेंड्स, सवाल पढ़े, इसमें देखिए क्या क्या दिया है। यहाँ 200 वोल्ट दिया, यानी वोल्टेज आपका दिया है, वोल्टेज वोल्टेज भी का मान दिया है 200 वोल्ट, ठीक है, ये वोल्ट का सिंबल होता है, मात्रक है। यहाँ पे आपका वाट दिया है, यानी कि वाट, देखिए वाट माने शक्ति, यहाँ पे शक्ति दिया है आपका, और इसको पी से दिखाएंगे, यहाँ पे होगा 100 वाट, ठीक है, ये 100 वाट हो गया। और फिर अगला दिया है कि इसका अगला आपका वोल्टेज दिया है, अगला वोल्टेज दिया है आपका भी इक्वल टू, देखिए इसको we one मान लीजिए, इसको पी वन मान लीजिए, तो इसको we to मान लीजिए, ठीक है, समझने के लिए यहाँ 100 वोल्ट दिया है, ठीक है। अब देखिए प्रश्न में क्या करना है कि फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका वोल्टेज we one, तो इसमें पावर 100 वाट, यदि वोल्टेज we to अगला वोल्टेज अलग हो 100 वोल्ट ले लीजिए तो उस समय पावर कितना होगा। तो यहाँ से पहले आप रेजिस्टेंस ज्ञात करेंगे। देखिए यहाँ पे पी इक्वल टू फार्मूला है we square upon are, ठीक है, तो यहाँ पे पी वन और we one कर लीजिए, ठीक है, रेजिस्टेंस सबके लिए समान होगा। तो देखिए पी वन का मान कितना दिया है, यहाँ पे पी वन का मान दिया है 100 कर लीजिए, we one का मान कितना दिया है 200 और इसका स्क्वायर स्क्वायर कर लीजिए, अपान आर ज्ञात कर लीजिए यहाँ से। देखिए जब आर ज्ञात करेंगे तो कैसे ज्ञात करेंगे फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे आर को यहाँ पे करेंगे तो आर यहाँ 200 को वर्ग 200 गुणे 200 अपान कितना हो जाएगा, यहाँ पे 100 आ जाएगा। देखिए एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो, तो आर का मान कितना आया फ्रेंड्स, देखिए दो दुना के चार, चार सौ ओम आया, ठीक है। अब यहाँ पे पूछ, देखिए यहाँ पे 400 ओम आ गया। अब पूछ रहा है कि यदि अब वोल्टेज 100 वोल्ट ले लिया जाए तो उसमें पावर कितना होगा। देखिए यहाँ पे पी टू रखिए, इसलिए आपको पी टू ज्ञात करना है, पावर ज्ञात करना है। यहाँ पे we to की स्क्वायर अपन आर, रेजिस्टेंस का मान समान होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे यही आपको सीखना है। देखिए पी टू का मान कितना है फ्रेंड्स ज्ञात करना है, we to का मान कितना है फ्रेंड्स 100 वोल्ट लेना है, यानी 100 का स्क्वायर करना है यहाँ पे, और आर का मान कितना है 400, तो यहाँ पे 400 ले लीजिए आप और इसी को हल कीजिए। देखिए 100 का स्क्वायर का मतलब 100 गुणे 100, दो बार करेंगे, यहाँ पर कर लीजिएगा 400, ठीक है। देखिए एक एक जीरो से एक जीरो कट गया, ठीक है। अब 4 का भाग 100 में देंगे कितना आ जाएगा फ्रेंड्स, आपका आएगा पच्चीस, ठीक है, यानी चार से चार कम चार, पच्चीस बार में कटेगा, ये हो जाएगा पच्चीस वाट। यानी पी टू का मान कितना आया फ्रेंड्स, पच्चीस वाट। यानी कि आपका जब सौ वोल्ट की बैटरी से उसको जोड़ेंगे तो उस समय आपका जो पावर आएगा, शक्ति आएगा, तो शक्ति का आंसर कितना आ गया फ्रेंड्स, शक्ति आपका आ गया पी टू बराबर पच्चीस वाट। और यही फ्रेंड्स क्या होगा, आंसर होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप विद्युत से संबंधित प्रश्न को हल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।